Hello students, हम fermented food को discuss कर रहे थे, आज हम एक और fermented food को discuss करेंगे जिसका नाम है कमबूचा, तो चलेंजी अपने लिक्चर को start करते हैं तो यह जो कमबूचा है, यह basically क्या है, fermented tea है, जिस तर आप लोगों को जार में नजर आ रहा है, तो यह जो pot है, इसमें यह क्या है क्या है, यह कमबूचा है तो यह basically क्या है, fermented tea है, जिसके पेरिंस fizzy है, fizzy means foamy, जिस पर जाग वगरा बनता है, foamy type sore होता है, sore means के acidic, या bitter, या even इसको हम tingy भी कहते हैं, जिसको और दू में हम तुर्ष कहते हैं, तो तुर्ष टेस्ट इनका होता है, और साथ में flavorful होता है, means कि इसका जैका जो है बहुत अच्छा होता है okay, बिसके लिए made, हम जो बनाते हैं इसको, it is made from green or black tea, जो leaves हैं, उससे हम इसको बनाते हैं, जिनी green tea है, या for example, black tea है, उनके जो पत्ते होते हैं, leaves होते हैं, उनसे हम इसको जो है वो prepared करते हैं, और कहते हैं कि it's content potent health promoting properties, means कि इनसे जब ये कंबुचा prepared होता है, तो इनकी जो property होती है, ये health promoting या health beneficial होती है, इसको जब हम prepared करते हैं तो जो tea leaves हैं, को हम steep करते हैं, steeping कहते हैं, कि जब हम इसको इसको complet करते हैं, होट शूगर वाटर में यनि बॉयलिंग वाटर में होट शूगर वाटर में इसको क्या कर देते हैं स्टीप कर देते हैं उसके रखते हैं और उसके बाद जो है ये जो लीव्स हैं इन लीव्स को हम डिसकार्ड कर देते हैं इसको पैंक देते हैं उसके बाद जब इसका टेंपरेचर डाउन हो जाता है तो उसके बाद टेंपरेचर कूल डाउन हो जाता है तो हम स्कूबी कल्चर को एड़ कर देते हैं इसमें और यह जो scooby culture है इसके लिए इसमें क्या होता है कि यह जो symbiotic bacteria या yeast है उनका biofilm होता है ना यह combination में होता है biofilm means कि जब वो combined होते हैं उनने combination से एक film बगारे کی preparation करते हैं तो इसको biofilm कहते हैं तो यह जो है पर हम क्या करते हैं कि इस बायो फिलम को या स्कूबी कल्चर को इसमें एड़ कर देते हैं अच्छे इसके बाद जो हैं पर कुछ एनिमल स्टुडीज हुई है जिसमें उन्होंने देखा है कि फर्मपल जब कंबूचा जो है वो पीते हैं इससे तरहने इसके वो काफि हमी कंबूचा को प्रिवंट लिवर टॉक्सिक् Alexandra होने से फिल्टर के वृट से तो यह कंबूचा पीने से यह जो टॉक्सिक केमिकल्स वागरा है उनको exposed होती है तो वो क्या होते हैं फिर वो जो है वो लिवर टॉक्सिसिटी उसे ये प्रिवेंट करते हैं कंबूचा की यूज से इसके रवा इन्वेट्रो स्टुडीज जो है उनसे फर्दर भी ये वाज़ है कि जो कंबूचा है ये जो कंबूचा है ये जो कंबूचा पीने से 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 ब्लॉक हो जाती है फर्वर अगर मलेंगनेंट कैंसर हैं तो वह पिर स्प्रेड होना उनका स्टॉप हो जाता है और इसके लावा जो है कुछ इनिमल स्टेडीज में ये भी देखा गिया है के जो कंबुचा है ये अगर फर्वर हम यूस करते हैं तो इससे ये होता है कि बलड गुलुकोज जो बलड शुगर लेवल है वो रिडियूस हो जाता है यानि इसका मतलब यह है कि अगर blood glucose level rice हो जाता है तो kombucha की use से blood glucose level reduce हो जाता है यानि blood में sugar level भी कम हो जाता है, triglycerides कम हो जाते हैं और साथ में जो है यह जो LDL है low density lipoprotein जो है या bitcolistrol है इसका level भी reduce हो जाता है यानि इस लिहाज से जो है kombucha का use जो है हमारे लिए बहुत ही beneficial है ओके जो next फिफ्ट नंबर पे जो fermented food है उसको kimchi कहते हैं kimchi बिसके लिए यह popular Korean side dish है यानि Korean food है mostly Korea में बहुत use होता है ठाइन जो फिर्मेंट ¿कैबच से बनता है? जैनि यह जो हैंकी जो फार्मेशन है वो fermented cabbage से जिस थथा CEO क्राट है यह भी उस सौर क्राट जो है वो भी fermented cabbage है और जो kimchi है यह भी fermented cabbage से ही बनते हैं लेकिन कुछ differences होती है उसमें परदर जो कम position है वो आगे हम उसको discuss करते हैं अच्छा इसके लावा करते हैं कि fermented cabbage यानी cabbage से भी ये kimchi prepared कर सकते हैं इसके साथ-साथ जो दूसरे vegetables हैं या radish means gajar उनसे भी इसको हम prepared कर सकते हैं kimchi को अच्छा जो kimchi है इनका जो टेस्ट है crunchy pungent यहीं शार्प टाइप होता है पिकल लाइक जिस तरह acidic पिकल लाइक होता है इसका भी acidic होते हैं saltier than sourcrot, sourcrot से यह salty होता है means कि salt content इसमें sourcrot की बनिजबत जियादा होता है इसके लावा दूसरे जो spicy type होता है जो मसाला वगरा होते है spices जो है वो इसमें हम add करते हैं as compared to sourcrot अच्छे इसके जो health benefits हैं कहते हैं कि extensive health benefits हैं कि health benefits बहुत जियादा है जिसमें यह effective है जिसमें यह lowering cholesterol, cholesterol lower level जो है body में cholesterol level को reduce करता है साथ में insulin resistance को भी खतम करता है अब insulin resistance क्या होता है इसको हम जानते हैं जिसके लिए insulin जो है एक hormone है जो responsible होता है जो blood में जो glucose है blood glucose level को reduce करता है और जो blood में glucose है उसको tissues की तरफ transport करता है तो for example जब हम जियादा sweets वगारा यूज़ करते हैं तो इससे यह होता है कि insulin जो है prolong time के लिए produce होता है और यह prolong time के लिए produce होना यह होता है कि पर normally cells जो है वो insulin की तरफ response नहीं करते हैं इसमें यह भी होता है कि for example जो fatty material है वो जाकि insulin की receptors पे attach हो जाते हैं पर आगे insulin अपने receptors पे attach नहीं हो सकता cell receptors पे तो इस वज़े से पर वो blood glucose को transport करने में नाकाम हो जाता है या fell हो जाता है mostly यह tap 2 diabetes में यह होता है क्योंकि tap 2 diabetes में insulin तो produce होता है लेकिन जो है वो insulin resistance डिवलप हो जाती है तो इस वज़े से जो blood sugar level है वो high हो जाता है तो एक study में तकरिबन कोई 21 जो है वो pre-diabetic individuals को लिया गया है जिसमें उनको fresh या fermented kimchi के लाए गया 8 weeks तक ना उनको kimchi के लाए गया at the end of the study उन्होंने यह देखा कि फर्मपल जो individuals जो है जो है वो इसका लो हो गया था blood pressure भी normal पे आ गया था और जो body weight है वो भी reduce या control हो गया था तो इनके जो है तीन फैदे हैं insulin resistance को भी cover किया blood pressure को भी control में किया और body weight को भी reduce किया इस kimchi के use से फर्दर जो है कहते हैं के एक दूसरी study में अगर फर्मपल उनको high intake of kimchi जो है वो के लाए गया जिसका फैदा किया हुआ कि decrease in blood sugar, blood sugar reduce हो जाता है उसमें blood cholesterol level जो है उसमें reduce हो जाता है और साथ-साथ में जो bad cholesterol है LDL ये भी reduce हो जाता है ओके थैंक यू सो मच टूडेंट अलाहाफेज